दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आइए जान लेते हैं अभी की बड़ी खबर मुख्य समाचार के बारे में। अभी की latest update के बारे में बात करेंगे, पूरी खबर विस्तार से देंगे। सच को सच कहेंगे, झूठ को झूठ कहेंगे, न पक्ष न विपक्ष वल्ली निष्पक्ष। वीडियो को पूरा देखिएगा, पूरी बात आपको समझ में आ जाएगी, क्योंकि जो भी जानकारी दूंगा विश्लेषण के साथ सही और सटीक। मेरा कर्तव्य है कि आप तक सही और सटीक जानकारी पहुंचाना, आपको गुमराह होने से बचाना। मैं आपसे बार-बार रिक्वेस्ट करता हूं कि गोदी मीडिया से दूर रहिए। समाचार पत्रों में जो कुछ निकलता है उसका आप विश्लेषण सुना करें, समझने का प्रयास किया करें। हर एक बात सही नहीं होती है, मैं बार-बार आपसे कहता हूं। आपको याद होगा भर्तियों को लेकर, दावों को लेकर समाचार पत्रों में कई बार खबरें आई हैं, लेकिन वह सही साबित नहीं हुई है। छः महीने में पचास हज़ार भर्ती हो गई, आपको पता भी नहीं चला। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो पूरा देखिएगा। इस चैनल के माध्यम से यूपी, बिहार सहित अन्य राज्यों की महत्वपूर्ण खबरें दी जाती हैं। जो भी जानकारी मुझे कलेक्ट होती है सबसे पहले मैं आप तक अपडेट कर देता हूं। साथ साथ मैं आपको बता दूं, राजनीतिक मुद्दा हो, भर्ती परीक्षाओं से संबंधित कोई खबर हो, बेरोजगारी का मुद्दा हो, आम जनता का मुद्दा हो, हर एक खबर आप तक पहुंचाने का प्रयास किया जाता है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक शेयर जरूर करिएगा। पहली खबर है चुनाव को लेकर। यूपी विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण का मतदान संपन्न हो चुका है। सवाल है, जो कर्मचारी ड्यूटी में लगे हुए हैं अपना मतदान कैसे करेंगे? सत्रह हजार से अधिक कर्मचारी शिक्षकों की मतदान पर संकट। सवाल है कि मतदान कैसे होगा और आखिरकार संकट क्यों है और कर्मचारियों में रोष क्यों है? चुनाव ड्यूटी में लगे सत्रह हजार कर्मचारी शिक्षकों के मतदान पर संकट आ सकता है। ड्यूटी में लगे शिक्षक और कर्मचारियों को पहले प्रशिक्षण के साथ ही पोस्टल बैलेट के माध्यम से अपने मताधिकार का प्रयोग करना था, जिसमें बाद में संशोधन कर प्रशिक्षण के बाद ही बाद की तारीख मतदान के लिए दी गई। मतदान तिथि में संशोधन होने पर अब कर्मचारियों को सिर्फ मतदान के लिए अपने प्रशिक्षण स्थान पर दोबारा आना होगा, जिसको लेकर कर्मचारियों और शिक्षकों में रोष व्याप्त है। उत्तर उत्तर प्रदेशीय प्राथमिक शिक्षक संघ के जिलाध्यक्ष सुधांशु मोहन ने कहा कि प्रशिक्षण के दौरान ही मतदान होता तो सभी मतदान कर सकते थे। साठ से अस्सी किलोमीटर दूर से भी प्रशिक्षण के लिए कर्मचारी और शिक्षक आए हैं, जिन्हें सबसे ज़्यादा परेशानी होगी। सवाल है ऐसा क्यों किया गया? मैं आपको बताना चाहता हूँ हकीकत। जब तक आपको हकीकत नहीं पता चलेगा तब तक आप कुछ भी समझ नहीं पाओगे। देखिए, एक पार्टी ने ओपीएस की घोषणा की है, आपको भली भांति मालूम है, ओपीएस मतलब कि पुरानी पेंशन को लेकर, और वर्तमान सरकार पुरानी पेंशन पर बोलना नहीं चाहती है। अब पुरानी पेंशन किसका बहाल होगा? कर्मचारियों का। किसे फायदा मिलेगा? कर्मचारियों को। अब जिससे कर्मचारियों को फायदा मिलेगा उनका मत कहाँ जाएगा? उसी के पक्ष में जो कर्मचारियों के हित में बोलेगा। और वर्तमान सरकार ओपीएस के पक्ष में नहीं है। तो अब 80 से 100 किलोमीटर दूर ड्यूटी लगा दिया जाए तो मतदान कैसे करेंगे कर्मचारी? अब देखिए किस तरह से रणनीति अपनाई गई है। अब जितने भी कर्मचारी हैं उसमें से केवल सत्तर फीसदी ही मतदान करेंगे, बाकी नहीं कर पाएंगे, ऐसा माना जा रहा है। तो जिसका सपोर्ट कर्मचारी कर रहे हैं, जो मन बनाए हुए हैं पुरानी पेंशन को लेकर, वह सपना साकार होते नहीं दिख रहा है। तो यह एक, मैं जानता हूं, बहुत ही अच्छा चाल है जिसमें लोग फंस जाते हैं। अभी मैंने देखा है पहले चरण और दूसरे चरण के मतदान में काफ़ी लोगों के वोट काट दिए गए। क्यों? क्योंकि पहले और दूसरे चरण के मतदान में आप देखेंगे दूसरे चरण में यम वाई फैक्टर सबसे ज़्यादा था, इसलिए वोट कटे हुए मिले, ऐसा वहाँ के मतदाताओं का कहना है। अब तीसरा चरण, चौथा चरण, पांचवा चरण होगा, उसमें आपको दे, देखने को मिलेगा कि मत बहुत कम कटे हुए हैं, वोटर लिस्ट के नाम बहुत कम कटे हुए हैं। आप देखिएगा जो मैं बोल रहा हूँ, अगर यह हकीकत ना निकले तब कहिएगा। तो इस तरह की घटनाएं सामने आपको देखने को मिले होंगी। साथ साथ आप देखे होंगे कि पहले चरण, दूसरे चरण में ईवीएम भी बहुत ख़राब मिली है, लेकिन तीसरे, चौथे और पांचवें चरण में ईवीएम बहुत कम खराब देखने को आपको मिलेंगे। आप इसको नोट कर लेना। तो भाई अब ओपीएस के पक्ष में कर्मचारी मतदान कैसे करेंगे, सभी के जहन में सवाल है। इसी को लेकर कर्मचारियों के अंदर रोष है, क्योंकि तारीखों का बदलाव बहुत दुखदाई है, बहुत दुखदाई है। क्या आपको लगता है कि कर्मचारी अपना मतदान, अपना मत प्रयोग कर पाएंगे ओपीएस के पक्ष में, या जिस सरकार का चुनाव करना चाहते हैं उसके पक्ष में? आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। एक और महत्वपूर्ण खबर मैं आपको दे दूं, दैनिक भास्कर की खबर है, कानपुर देहात की खबर है। आपको बता दें कि पीएम के कार्यक्रम में फूटा सीएम का गुस्सा, भीड़ न होने पर जिला अध्यक्ष को फटकार, बाद में लोगों को बुला बुला कर बैठाया गया। तो कानपुर देहात की खबर है, यानी कि भीड़ जुटाने के लिए काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ रही है, जो स्थिति है। और मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर यह स्थिति है तो आप समझ सकते हैं कि मतदान में किस तरह का रोल निभाएगा, मतदाता किसके फेवर में नज़र आ रहे हैं। क्या जो लाभार्थी की बात की जा रही है कि हम पाँच किलो अनाज दे रहे हैं, तेल दे रहे हैं, और नमक दे रहे हैं, चना दे रहे हैं, उसका लाभ मिलेगा। अगर उसका लाभ मिल रहा है, लाभार्थी भारतीय जनता पार्टी के द्वारा बना लिए गए हैं, सत्ताधारी के द्वारा बना लिए गए हैं, तो आखिरकार भीड़ क्यों नहीं आ रहा है? भीड़ क्यों नहीं जुट रहा है? लोग क्यों नहीं आ रहे हैं बातों को सुनने के लिए? सबसे अहम सवाल है, आपकी क्या राय है? आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। अगली अपडेट है और बहुत ही अच्छी अपडेट है। यहाँ पर लिखा हुआ कि खत्म करे बेरोजगारी, योग को चुने विधायक। मैं आपसे बार बार कहता हूं, जिसके अंदर योग्यता हो, चाहे विधायक हो, चाहे सांसद हो, या मुख्यमंत्री हो, या प्रधानमंत्री हो, या कोई भी नेता हो, उसी का आप चुनाव करिए जिसके पास योग्यता है। और योग्यता के आधार पर चुनाव करने पर आपका विकास हो सकता है, नहीं तो आप अस्सी बीस, अस्सी पचासी, सत्तर पैंतालीस, तीस पैंतीस में फंस जाएंगे, इसी में फंसे रहेंगे। अस्सी बीस, पचासी पंद्रह, सत्तर पैंतीस, साठ चालीस में फंस जाएंगे। इसमें आपको नहीं फंसना है, आपको योग्य विधायक का चुनाव करना है, उसका बायोडाटा गूगल पर खंगालना है, चेक करना है उसके पास कितनी योग्यता है, कितना पढ़ा लिखा है, किस आधार पर विधायक विधायकी का चुनाव लड़ रहा है, क्या उसे विधायक बनाना चाहिए या नहीं। अगर आप शिक्षित हैं, अगर आप लाभार्थी हैं, लाभ के लिए वोट कर रहे हैं, कुछ समय लाभ के लिए वोट कर रहे हैं, तो भैया आपके ऊपर निर्भर करता है। मुद्दे क्या रहने चाहिए। यहाँ पर देखिए सभी लोगों ने अपनी राय दी है। हमारे शहर व प्रदेश दोनों को ही शिक्षित नेता की आवश्यकता है, इसलिए अनुभवी के साथ युवा नेताओं को भी मौका देना चाहिए। नई सोच ऊर्जा के साथ ही बदलाव देखने का देखने को मिलेगा। तो यह कहना है रजत सिंह गौर का, जो कि बिजनेसमैन है। इन्होंने कहा कि युवा नेता चाहिए और युवा नेता शिक्षित व्यक्ति को वोट करेंगे, शिक्षित विधायक बनाएंगे तो बदलाव संभव है। और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, राजनीति में अभी भी महिलाओं को प्रशिक्षित बहुत प्रतिशत बहुत कम है, इसे समझना चाहिए। यदि शहर में दस विधानसभाएं हैं तो कम से कम चार सीटों पर महिला प्रत्याशी होनी चाहिए। शिक्षिका का कहना है, अनीता अवस्थी नाम है। तो फिलहाल मुद्दा क्या है? रोजगार है, महंगाई है, साथ साथ स्वास्थ्य व्यवस्थाओं को लेकर भी लोग बात कर रहे हैं। यहाँ पर साफ साफ लिखा महंगाई, स्वास्थ्य व्यवस्थाएं, बेरोजगारी इत्यादि मुद्दे सामने निकल कर आ रहे हैं। लेकिन हमने एक बात बहुत कम सुनी लॉ एंड ऑर्डर को लेकर कि लॉ एंड ऑर्डर बहुत अच्छा है, इसकी चर्चा बहुत कम लोग कर रहे हैं। लेकिन बेरोजगारी, महंगाई इत्यादि की चर्चा बहुत ज़ोरों शोरों से है, किसानों की चर्चा बहुत ज़ोरों शोरों से है, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर कितना बेहतर हुआ इसके बारे में कोई नहीं बोलने को तैयार है। इसका मतलब है कि यह बदलाव की तरफ संकेत कर रहा है।
एक और महत्वपूर्ण खबर है, परेशानी ईवीएम में खराबी से कई जगह रुका मतदान। तो मैं आपको बता दूँ, पहले और दूसरे चरण में ईवीएम ज़्यादा खराब हुए हैं, लेकिन आप जैसे जैसे देखेंगे कि चरण बदलते गए, यानी कि तीसरे चरण, चौथे चरण, पांचवें चरण में ईवीएम आपको बहुत कम खराब दिखेगी, बहुत कम खराब दिखेगी। और जो वोटर लिस्ट में नाम काटे गए हैं पहले और दूसरे चरण में, जो कट चुके हैं, जैसा कि लोग आरोप लगा रहे हैं, आपको तीसरे, चौथे और पांचवें चरण में बहुत कम देखने को मिलेगा। आप बातों को समझिए, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। एक और महत्वपूर्ण खबर है, टेनी के बेटे की जमानत के खिलाफ करेंगे कोर्ट में अपील राकेश टिकैत। तो टेनी के बेटे की जमानत के खिलाफ कोर्ट जाने की तैयारी राकेश टिकैत कर रहे हैं। किसान नेता राकेश टिकैत ने कहा कि लखीमपुर खीरी कांड में गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा टेनी के बेटे आशीष की जमानत के खिलाफ अपील की जाएगी। वह चाहते हैं कि कोर्ट उन्हें रूबरू सुने। उन्होंने कहा कि देश को लेबर कॉलोनी बनाने की साजिश है, जनता को अस्पताल, बंद स्कूल, बेरोजगारी, सिलेंडर के लगातार बढ़ रहे दामों, किसानों की फसल की सही कीमत पर वोट करना चाहिए। तो बहुत अच्छी बात इन्होंने कही, मुद्दों पर वोट होना चाहिए, ना कि अस्सी बीस पंद्रह पचासी पर होना चाहिए। बातों को समझिए, मुद्दों पर वोट करिए जिससे आपका विकास हो, आपके परिवार का विकास हो, आपके शहर का विकास हो, आपके गांव का विकास हो। एक और महत्वपूर्ण खबर है, मार्च के बाद कोरोना महामारी से मिल सकती है मुक्ति, तीसरी लहर के आंकड़ों के विश्लेषण से मिले स्पष्ट संकेत। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर है, जो संकेत मिल रहे हैं वह आपके लिए खुशखबरी है। अगली अपडेट है इलाहाबाद विश्वविद्यालय की। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में ऑफलाइन कक्षाएं शुरू, परिसर में लौटी रौनक, हॉस्टलों और लाइब्रेरी को पूरी क्षमता के साथ खोलने की मांग। एक और महत्वपूर्ण खबर है, विश्वविद्यालय आवंटन की मांग को लेकर चयन बोर्ड पर प्रदर्शन, मांग पूरी न होने पर अनिश्चितकालीन धरने की चेतावनी। तो उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने हिंदी प्रवक्ता 2021 का संशोधित परिणाम घोषित करने के बाद अब तक चयनितों को विद्यालय आवंटन नहीं किया है। इससे नाराज अभ्यर्थियों ने सोमवार को चयन बोर्ड पर प्रदर्शन कर नारेबाजी की चेतावनी दी कि 24 घंटे में विद्यालय आवंटन नहीं किया गया तो अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन करेंगे। सवाल है क्या होगा, तो अभी आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, अभी इतना जल्द कुछ भी होने वाला नहीं है। आप इंतज़ार करेंगे तभी आपको इसका लाभ मिलने वाला है, नहीं तो आप प्रदर्शन करते रह जाएंगे। चुनाव का माहौल है, खोने वाला कुछ नहीं है, मुकदमे भी दर्ज हो सकते हैं। एक और महत्वपूर्ण खबर है उत्तर कुंजी को लेकर। उत्तर कुंजी पर आयोग से जवाब तलब, संशोधित उत्तर कुंजी जारी किए जाने की व्यवस्था में हुए परिवर्तन पर हाईकोर्ट ने मांगा हलफनामा। तो पूरी खबर यहाँ पर दी गई है। पीसीएस समेत अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं की संशोधित उत्तर कुंजी जारी किए जाने के मामले में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से जवाब तलब किया है। हाईकोर्ट ने इस मामले में आयोग को 10 दिनों के भीतर हलफनामा दाखिल करने को कहा है। कोर्ट में अगली सुनवाई 22 फरवरी को होगी, तो 22 फरवरी को जो भी होगा इस चैनल के माध्यम से आपको बताया जाएगा। संशोधित उत्तर कुंजी जारी न होने से असमंजस में अभ्यर्थी नजर आ रहे हैं। उत्तर कुंजी न जारी किए जाने से अभ्यर्थी असमंजस में हैं। इस मामले पर प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति की ओर से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के खिलाफ कई दिनों से आंदोलन किया जा रहा है। दर्जनों छात्रों ने आयोग के अध्यक्ष और सचिव को कई बार ज्ञापन देकर संशोधित उत्तर कुंजी जारी किए जाने की मांग की थी, लेकिन आयोग की ओर से कोई जवाब नहीं दिया गया। तो सवाल है जवाब कब तक मिलेगा, तो अभी आपको इंतजार करना पड़ेगा। देखिए, संघर्ष करने के बाद प्रतिफल मिलता है, इतना निश्चित है। समय लग सकता है लेकिन परिणाम बहुत अच्छा होगा। एक और महत्वपूर्ण खबर है, गन्ना क्षेत्र में इस बार वोटों की मिठास कम। विधानसभा चुनाव दूसरा चरण, अमरोहा में सर्वाधिक बहत्तर दशमलव दो फीसदी मतदान। सवाल है कि गन्ना किसानों में रुझान देखने को मिला या नहीं, क्या बदलाव की ओर संकेत कर रहा है? तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, गन्ना किसान साथ ही साथ मुस्लिम और यादव ने जमकर वोट किया है। साथ साथ जो व्यापारी वर्ग है, जो शहरी क्षेत्र है, वहाँ पर मतदान प्रतिशत कम देखने को मिला है। इसका मतलब है कि यह बदलाव की ओर ही संकेत कर रहा है। तो यानी कि पहली और दूसरे चरण में किसान यम वाई फैक्टर जिसके साथ है उसी की विजय तय है, इतना निश्चित है। ये दो चरण हो चुके हैं। अगले चरण में क्या होगा, तीसरे चरण में क्या होगा, इस चैनल के माध्यम से जल्द ही आपको सूचित किया जाएगा। इसलिए आप वीडियो को पूरा देखा करें, समझने का प्रयास किया करें। साथ साथ जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती की जहां तक बात है, जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती के संबंध में कई कैंडिडेट जानकारी मांग रहे हैं कि जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती कब तक कंप्लीट होगी। तो मैं आप सभी से स्पष्ट रूप से बता देना चाहता हूं कि 10 मार्च तक कोई भर्ती कंप्लीट होने वाली नहीं है। जिसके बारे में आप पूछ रहे हैं, खासकर उसकी बात कर रहा हूँ। यह भर्ती अप्रैल और मई माह तक कंप्लीट कर ली जाएगी, ऐसी तैयारियां चल रही हैं। जब तक आपके हाथ में ज्वाइनिंग लेटर ना आ जाए तब तक कंप्लीट नहीं माना जाता, तो आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। वेट करेंगे तो प्रतिफल मिलेगा, वेट नहीं करेंगे तो आपके उलझने, चिल्लाने या आंदोलन करने से इस पर कुछ भी प्रभाव नहीं पड़ने वाला। तो आप 10 मार्च के बाद ही सोच कर चलें, आगे कोई अपडेट मिलेगी तो इस चैनल के माध्यम से आपको दी जाएगी। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।